कि दोस्तों जब भी आप टारट वीग की चीक निकालते हैं या अंडे से चूज़े निकलते हैं तो हम उसका क्यार कैसे करेंगे उनको कैसे पालेंगे पहले जब निकलते हैं सारी चूज़ा निकल जाने के बाद वह उनको बाहर निकाल दीजिए कि बाहर में शनलाइट में दूप में एक प्लास्टिक का बोरी विचा दीजिए उसके उपर आप उन चूज़ों को और मुर्गी को छोड़ देजिए क्योंकि यह जो प्लास्टिक का बुरा डालेंगे उसमें से क्या होगा कि मुर्गी जब प्लास्टिक का बुरा लेकर उसके उपर चूज़ों को छोड़ दीजिए पूरा साफ सुत्रा पानी चोटा सा बत्तन लिजिए चोटे हाइट काम हाइट का जैसे की चूज़ा उसमें पानी में गिरेंगे तो डूबेंगे नहीं इसे देखिए आप यह व्यूडियो में देख सकते हैं थोड़ा थोड़ी शी हाइट में बरतन लिया हूं उसमें थोड़ा साफ पानी दिया हूं और आप स्टार्टर फीड और बाजरा चावल मिलाके दे सकते हैं देखिए मैंने दिया हूं चूज़े भी खा रहा है उसके माय भी खा रहा है क्या कि स्टार्टर फीड में थोड़ा प्रूटीन ज़्यादा है इसलिए उस चूजों को ताकत मिल जाता है वह आच्छे से ग्रोध हो जाते हैं उनको सब्सक्राइब की सब्सक्राइब जो विटामिन है वह उनको मिल जाएगा वह उनका सरी थुड़ा फुरतिलह हो जाएगा अच्छा रहेगा और खुले हावा में उनको एक थोड़ा एनरजी मिलेगा लेकिए चुझों को यह चोटे-चोटे चोजे हैं नाजुक हैं उनका सरी जो है वह बहुत नाजुक है उनको डारेट सनलाइट में नौद छोड़िये जो शुरज का पहला किरन होता है मतलब सुभा का संलेट में छोड़ा बत छोड़ देने चलेगा लेकिन जो जब हीट बढ़ेगा तो डारेक्ट संलेट में मत छोड़िये नहीं तो उनका सरी जो है वो गर्मी के बज़े से डी सब्सक्राइब हो जाएगा उनको फड़ा परिशनी में डाल सकता है तो उनको खुले हावा में छोड़िये उनको ठीक से अक्षिजन मिलेगा तो उनका भी तेवर सही रहेगा मर्केट्स से छोटा-छोटा कुट के छोटा-छोटा दाना भी जेधिमिये युद्धेस अचा रहेगा उनका नहीं तो आप बजर से खरीद के starter या pre starter दाना खरीद के दे सकते हैं या बजर से दाना जो मिलता है वो देने से कहा कि उनका खरीद थोड़ा या तेजी से ग्रूध हो जाता है इसलिए हम बजर से दाना खरीद के देते हैं पानी में मॉल्टिबल टाम देजिए विशी जारा क्या लेजिए आपका चुजा ठीक से रहेगा